सबसे पहले a और c की गुणा करेंगे, यानी कि तीन गुणा माइनस के छः कितना हो गया? माइनस के अट्ठारह। अब ऐसी दो संख्याएं लेनी है जिनका जोड़ सात के बराबर हो, बीच वाली संख्या के बराबर हो और गुणा करने पर माइनस के अट्ठारह आ जाए। तो दो संख्याएं हो गई हैं नौ और दो। नौ और दो को जोड़ेंगे तो ग्यारह आ रहा है, तो हमने क्या किया, यहाँ पर माइनस साइन लगा लिया। अब देखिए इन दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, नौ माइनस दो सात, सात आ गया। और नौ और माइनस दो की गुणा करेंगे तो माइनस के अट्ठारह आ जाएगा। इतनी बात सही है। तो दो संख्याएं कौन सी हो गई हैं, नौ और माइनस दो। इनको यहाँ पर रख दीजिए। थ्री एक्स स्क्वायर प्लस के नाइन एक्स माइनस के टू एक्स माइनस के छः इक्वल्स टू ज़ीरो। अब इन दोनों में क्या कॉमन है, थ्री एक्स कॉमन है, यहाँ बच गया x और यहाँ पे बच गया है तीन। नौ एक्स को अगर थ्री एक्स से भाग करेंगे तो तीन बचेगा। इन दोनों में देखिए क्या कॉमन है, माइनस के टू, यहाँ बच गया है x और अंदर बचेगा प्लस के थ्री। प्लस के थ्री को माइनस के टू से गुणा करेंगे तो माइनस के छः आएगा इक्वल्स टू ज़ीरो। ठीक है, अब यहाँ देखिए x plus three, x plus three common है तो इसको कॉमन ले लीजिए, x प्लस थ्री, यहाँ बच गया थ्री एक्स और यहाँ बच गया है माइनस के टू इक्वल्स टू ज़ीरो। अब इन दोनों टर्म में या तो ये टर्म ज़ीरो है या ये टर्म ज़ीरो है, तभी तो ज़ीरो के बराबर आया है। तो सबसे पहले इस टर्म को ज़ीरो रख लेते हैं, x plus three equals to zero. तो x की कितनी वैल्यू हो गई, माइनस के थ्री। थ्री इधर जाके बराबर के इधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस के थ्री। तो x की वैल्यू आ गई है माइनस थ्री। अब इस टर्म को ज़ीरो रखते हैं, three x minus two equals to zero, या कह सकते हैं three x is equal to two minus two बराबर के इधर जाके प्लस के टू हो जाएगा, तो x हो गया टू बाय थ्री। तो द्विघात समीकरण के मूल क्या आ गए हैं, x is equal to minus के थ्री और टू बाय थ्री। उम्मीद करते हैं मूल निकालने अच्छे तरीके से आ गए होंगे। तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।